अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in this video. हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Entrepreneurial Process के बारे में। अच्छा, इससे पहले हम आपसे काफ़ी डिटेल में गुफ्तगू कर चुके हैं कि Entrepreneurship की हिस्ट्री क्या है, इसके कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ क्या हैं और Entrepreneurship और एंटरप्रेन्योर्स किस तरह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट में अपना रोल प्ले करते हैं। हम ये भी बात कर चुके हैं कि Entrepreneurship की डेफिनेशन क्या है और एंटरप्रेन्योर्स को किस तरह से डिफ़ाइन किया जाता है। उसके अलावा जो कॉमन मिथ्स मशहूर हैं एंटरप्रेन्योर्स के बारे में, अगर आप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, इस करियर को अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो इसके पोटेंशियल बेनिफिट्स या इसके ड्रॉबैक्स क्या हो सकते हैं। फिर उसके अलावा हम बात कर चुके हैं कि आप किस तरह एक एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। यानी बहुत कॉमन मिथ ये भी है कि एक नया वेंचर क्रिएट करेंगे तो ही एंटरप्रेन्योर बनेंगे। हमने आपसे बात की, आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं अगर आप अपना नया वेंचर इस्टेब्लिश करते हैं, आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं अगर अपना फैमिली बिजनेस ज्वाइन करते हैं, आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं अगर अपना कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस बाय कर लेते हैं, और आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं अगर आप कोई फ्रेंचाइज भी ख़रीद लेते हैं। उसके अलावा हमने आपसे ये भी शेयर किया कि अगर आप एंटरप्रेन्योर बनने जा रहे हैं, यानी आप बिज़नेस की दुनिया में ही जा रहे हैं, तो कौन से ऐसे पिटफॉल्स हैं जो आपको अवॉइड करने हैं। ये कॉशंस भी हैं और गाइडलाइंस भी हैं। फिर हमने आपसे सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स के करेक्टरिस्टिक्स डिस्कस किए ताकि आप उनसे सीख सकें कि अगर आपको भी एक कामयाब एंटरप्रेन्योर बनना है तो आपको कौन से करेक्टरिस्टिक्स अपने अंदर डेवलप करने हैं, ख़ास तौर पे स्किल्स कौन से डेवलप करने हैं। अब जबकि आप ये सब कुछ जान चुके हैं और आपके पास एक अच्छी बैकग्राउंड है, तो हम आपके सामने आज रखेंगे Entrepreneurial Process, यानी एक कंप्लीट, अगर आपको याद हो तो हमने कहा था कि entrepreneurship is all about doing your own business, it is a behaviour, it is an attitude and it is a process as well. So आज Entrepreneurial Process के बारे में बात हो रही है। So if you look at the screen, Uh, हमने डिफाइन किया है कि entrepreneurial process includes all the functions, activities, actions that are part of perceiving opportunities and creating organizations to pursue them. यानी ये एक कंप्लीट प्रोसेस है जिस प्रोसेस में हम आपको आइडिया क्रिएशन से लेकर अपॉर्चुनिटी सीकिंग से लेकर अपॉर्चुनिटी को बिजनेस वेंचर के अंदर, यानी एक कमर्शलाइजेशन का जो पूरा एक प्रोसेस होता है वहाँ से लेकर उसकी मार्केटिंग, उसके फाइनेंस, उसके मैनेजमेंट, उसके कंट्रोल्स और उसके मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स, क्योंकि आजकल डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की बहुत बात हो रही है, ये कंप्लीट प्रोसेस होता है जिससे आप स्टेप बाय स्टेप गुजरते हैं और अपने प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। याद रखिए कि Entrepreneurial Process आसान नहीं है। हम बार बार यही कहते हैं कि हम ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं जब हम ये सोचते हैं कि हम अपने बॉस होंगे, लेकिन entrepreneurial process requires your hard work, your smart work, your very personal commitment, your consistency, ताकि आप किसी भी अर्ली फेलियर से ज़्यादा जल्दी घबराएं मत। Entrepreneurial Process अगर आप अपनी रिकमेंडेड बुक्स में देखेंगे मल्टीपल तरीकों से एक्सप्लेन किया गया है, बट कॉमन एलिमेंट्स आपको नज़र आ ही जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, Entrepreneurial Process शुरू होता है सबसे पहले कि आपने सबसे पहले तो ये फैसला कर लिया है कि आपने एंटरप्रेन्योर बनना है, यानी आप खुद का बिजनेस करना चाहते हैं। आपकी पर्सनल प्रेफरेंस, आपके अपने बिहेवियर्स, आपके अपनी ख्वाहिशात, अपने ड्रीम, जिस तरह लाइफ को लेकर आप देखना चाहते हैं अपने आप को, वो तमाम चीज़ें शामिल होती हैं। जब आपके अंदर आपकी पर्सनल डिज़ायर है तो नेक्स्ट स्टेप पर आप आ जाते हैं कि जिसमें आपके जहन में जो भी आइडिया या जो अपॉर्चुनिटी है आप उसको बाकायदा एक बिजनेस प्लान के अंदर कन्वर्ट करते हैं। उसमें ऑब्वियसली आपके इर्द गिर्द आप कोई कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी आपको नज़र आई होगी। अपॉर्चुनिटी किस तरह से हंट करते हैं हम इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। खैर, आपके पास अपॉर्चुनिटी आ गई, इस अपॉर्चुनिटी को, इस आइडिया को आपने अपने वेंचर के अंदर ट्रांसफॉर्म करना है, यानी अपना बिजनेस क्रिएट करेंगे। सो आपका आइडिया आपकी फर्म या आपका वेंचर बन जाता है। और once the venture is establish तो फिर आप मैनेज करते हैं अपने उस फर्म को, आप अब आप ग्रो करते हैं। अगर हम क्विकली देखें कि एंटरप्रेन्योरियल ट्रेट्स किस तरह से हेल्प कर रही होती हैं आपके प्रोसेस को, तो अगर आपके पास नॉलेज है, इंस्पिरेशन है, तो आपके पास आइडिया आ जाता है। फिर आपकी पर्सनल ड्रीम्स, डिज़ायर्स, आप कितने इनिशिएटिव लेने वाले हैं, कितने डिटर्मिन्ड हैं, कितने प्रोएक्टिव हैं, उन तमाम ट्रेट्स की वजह से आपका वेंचर डेवलपमेंट या वेंचर इस्टेब्लिशमेंट में आपको हेल्प मिलती है। फिर आपकी डिटर्मिनेशन, अर्ली फेलियर से अगर आप नहीं घबराते, हिट एंड ट्रायल मेथड पर आप जाते रहते हैं, आपके अंदर प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंसी को अचीव करने की लगन है, तो ऑब्वियसली आपकी प्रोडक्शन और आपकी ऑपरेशनल प्रोसेसेस आपके लिए आसान हो जाते हैं। और एट the end जब बिजनेस इस्टेब्लिश हो गया है, काम चल गया है, आपकी प्रोडक्ट या सर्विस जो भी आपने डिज़ाइन की है आप मार्केट में ले गए हैं, तो अब आप और आपकी टीम के दरमियान और मार्केट के जितने भी लीडर्स हैं उनके दरमियान कुछ लीडरशिप और नेटवर्किंग का एक रिलेशनशिप डेवलप होता है, जिससे आपका बिजनेस सस्टेन भी करेगा और ग्रो भी करेगा। यानी अगर आप अपनी स्क्रीन पे देखें, इन सब डिस्कशन को अगर हम एक स्क्रीन के ऊपर देखना चाहें तो हम ये कहेंगे कि एंटरप्रेन्योरियल सक्सेस या जो प्रोसेस है, basically it's from idea to venture development to the production and operation till the sustainability of your business firm.
एक और डेफिनेशन क्विकली देख लेते हैं। Entrepreneurial process is a set of stages and events that follow one another. These entrepreneurial process stages are the idea or conception of the business, the event that triggers the operation, implementation, and growth, a critical factor that drive the development of business at each stage with some most human behavior, entrepreneurial traits that are shaped by personal attributes and environment. Again, वही common elements, idea, opportunity, decision to become an entrepreneur, develop your idea, create your business, marketing, financial, operational capability अपनी engage करें और फिर जब वेंचर एस्टैब्लिश हो जाता है आप उसको मैनेज करते हैं और कंट्रोल करते हैं। टू कंक्लूड दिस डिस्कशन आपसे हम एक मॉडल शेयर करना चाहते हैं, क्योंकि इसमें नेचर और नर्चर की बहस हमने पहले भी की थी। आपने बार बार देखा होगा कि कुछ आपके पर्सनल ट्रेट्स हैं, कुछ आपके पर्सनल बिहेवियर्स, पर्सनल प्रेफरेंसेस हैं, कुछ आपको आइडिया अच्छा या अपॉर्चुनिटी अच्छी मिल गई है, और उसके अलावा कुछ आपके पास एनवायरनमेंट भी ऐसा है कि जिसमें आप अपना बिजनेस इस्टेब्लिश कर सकते हैं, यानी एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। इस एक पूरी डायग्राम और मॉडल के अंदर क्लियरली सारी चीज़ें कंक्लूड हो रही हैं कि आपकी जो पर्सनल लोकस ऑफ कंट्रोल, आपकी अचीवमेंट, आपके अंदर जो एक सब्र है, your tolerance for the ambiguity, आप कितना रिस्क ले सकते हैं, आपकी एजुकेशन, आपके एक्सपीरियंसेस, आपका अपॉर्चुनिटी सीकिंग कॉन्फिडेंस, ये आपको इनोवेटिव आइडिया दे भी सकता है और ये ट्रिगरिंग इवेंट भी हो सकता है। या फिर दूसरी तरफ अगर आप जॉब कर रहे थे, आप हो सकता है अपनी जॉब से डिससेटिस्फाई हो या आपको जॉब से निकाल दिया गया है, या एट द मोमेंट आप अर्ली स्टेज पर हैं, या आपके पास कुछ ऐसे अच्छे रिसोर्सेज आपके हाथ लग गए हैं, तो वो भी आपके लिए ट्रिगरिंग इवेंट हो सकते हैं। आपके इर्द गिर्द आपके नेटवर्क, आपकी टीम, आपके लोग, आपकी फैमिली, आपके रोल मॉडल्स, वो भी आपके लिए ट्रिगरिंग इवेंट्स हो सकते हैं। और ख़ास तौर पे जो अपना बिजनेस इस्टेब्लिश कर रहे होंगे तो इम्प्लीमेंटेशन फेज़ में भी आपको हेल्प कर रहे होंगे। लाइकवाइज हमने नेचर और नर्चर की जब बहस की थी तो हमने कहा था कि इन्वायरमेंट बड़ा रोल प्ले करता है। आपको इन्वायरमेंट से अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, आपको इन्वायरमेंट्स में ही लोग एक्चुअली में आपके इर्द गिर्द ही होते हैं, आपके रोल मॉडल्स, या फिर बाज़ औक़ात आपके इर्द गिर्द इतना एक क्रिएटिव इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाता है कि आपको भी ऑटोमेटिकली आइडियाज़ आना शुरू हो जाते हैं। सो वो भी आपको इनोवेशन और ट्रिगरिंग इवेंट्स की तरफ लेके जा सकते हैं। आपकी इन्वायरमेंट के अंदर इकोनॉमी, कंपटीशन, आपके इर्द गिर्द जितने इंक्यूबेशन सेंटर्स हैं, गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं, बाज़ औक़ात गवर्नमेंट कोई स्कीम लेकर आ रही होती है यंगस्टर्स के लिए, यंग एंटरप्रेन्योर्स के लिए, बाज़ औक़ात गवर्नमेंट को अपने प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कुछ सोशल इनोवेटिव आइडियाज़ चाहिए होते हैं। ये भी आपके लिए ट्रिगरिंग इवेंट भी हो सकते हैं और आपके वेंचर इस्टेब्लिशमेंट के लिए हेल्पफुल भी हो सकते हैं। Once your venture is created, फिर आ जाती है अगेन आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़, आपकी कमिटमेंट, आप अपने बिजनेस को कितना फोरसी कर रहे हैं आने वाले पाँच या दस सालों के दरमियान में, किस तरह ग्रो करना चाहते हैं, प्रोडक्ट कितनी मैच्योर करना चाहते हैं, डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। और आपके एनवायरनमेंट में when you are working in the market, फिर कंपेटिटर्स भी होंगे, कस्टमर्स भी होंगे, सप्लायर्स भी होंगे, बैंकर्स, लॉयर्स, आपकी इकोनॉमिक इंडिकेट, इस सारे आपका एनवायरनमेंट है जो आपके बिजनेस को हेल्प भी कर रहे होंगे। और ख़ास तौर पर अगर आपका बिजनेस अच्छा चल ही निकला और आप प्रॉफिट अर्न करना शुरू हो गए हैं तो आप ग्रो भी कर सकते हैं। इन सब को समराइज़ कीजिए तो आपको समझ आ जाएगा कि Entrepreneurial Process किस तरह से चलता है। हम अपने आने वाली वीडियोस में भी आपको इसी तरह लेके चलेंगे। हम भी चलेंगे अपॉर्चुनिटी से, फिर हम चलेंगे कि किस तरह ये अपॉर्चुनिटी आप हंट कर सकते हैं, कौन से तरीके हैं, कौन से सोर्सेज हैं, प्लस मार्केटिंग कैसे होती है, फाइनेंशियल इश्यूज़ किस तरह से देखे जाते हैं, मैनेजमेंट किस तरह से देखी जाती है, नेटवर्किंग कैसे होती है, कंपटीशन को किस तरह से फेस किया जाता है। सो, आने वाली वीडियोस सारी की सारी Entrepreneurial Process को ही कवर कर रही होंगी। See you in the next video.